ये गाईज इस ट्रिशीतन विलकाम और विलकाम बैक टू माई चैनल आज के वीडियो में हम लोग क्रिएट करेंगे एक बिंगॉली वेडिंग गेस्ट मेक आप लूक ये जो मेक आप लूक है एक सॉप्ट पिंक ग्लैम लूक है I hope ये वीडियो आप लोग के लिए helpful होगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को मेक आप हम लोग स्टार्ट करेंगे आई मेक आप से यहाँ पर मैंने स्विस ब्यूटी की आईब्राव किट को यूज किया है मेरे आईब्राउस को फिल करने के लिए जिससे मैंने एक कम प्रोडाक्ट यूज करना होता है बरना बहुत जादा अननैचरल हो जाएगा देन मैं यहाँ पर यूज करिए स्विस ब्यूटी की कंसिलर आज आईशाड़ बेस आईशाड़ बेस को यूज करने से आई मेक अप जो है और भी जादा पॉप होके आएगा अगर आपके आईशाड़ में पिग्मेंटेशन है तो उसे भी यह हाइट कर देगा आप लोग कोई भी आईशाडो बेस या फिर कंसिलर यूज कर सकते हो मेरी तरह और इसको मैंने ब्लेंड कर लिया है ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्ट से आईशाड़ में मैंने पहले यूज किया है मिस की shimmer eyeshadow palette इससे मैंने दो pink गले की shade को चूज किया है जिसको मैंने apply किया है मेरे फूरे eyelid के उपर ये ज़ा आइशाडो जाना ये बहुत ज्यादा pigmented हैं बहुत easily smoothly ग्लाइड हो जाता है eyelid के उपर then मैंने यहाँ पे Swiss Beauty की ultimate shadow palette से एक brown गले की shade को चूज किया है जिसको मैं यूज करूँगी मेरे outer way पे और थोड़ा सा मेरे crease line पे और इसकी help से हमारी जो shimmer shade था ना उसको भी अच्छी तरीके से हम लोग edges को blend कर लेंगे next मैं यहाँ पे glitter eyeshadow palette यूज करी हूँ Mars की यह जो eyeshadow palette हने यह बहुत ज़्यादा pretty है और इससे मैं एक pink color की glitter को यूज करूँगी जिसे हम लोग apply करेंगे shimmer shade के विल्कुल ओपर इसे हमें हलके हाथों से tap करना है और यह बहुत easily apply हो जाएगा next liner के लिए मैंने यूज किया है लैक में की install liner यह जो liner है यह waterproof नहीं है मैंने यहाँ पे wing eyeliner create किया है liner को कितना थिक रखना है थिन रखना है वो आपके उपर depend करता है और कितना long करना है वो आपके हिसाब से कर सकत हो लाइनर के बाद मैं यहाँ पी उसके रही हूं mascara यह blue heaven की mascara है तो मैंने यहाँ पे 2-3 coat mascara apply किया है बोथ eyelashes में next मैंने यहाँ पे quickly false eyelash apply कर लिया है क्योंकि मुझे यह look eyelash के बिना incomplete लग रहा था now हम लोग करेंगे base makeup तो पहले मैंने यहाँ पे एक moisturizer यूज क्या है पॉंस की जो की बहुत जादा lightweight है अगर आपका skin oily है आपके लिए best product है so skin को moisturizer कहने के बाद मैंने यहाँ पे एक highlighter यूज क्या है base में जो की insight की है यह cream highlighter है तो बहुत easily blend हो जाती है foundation के लिए मैंने मेरी favorite full coverage foundation यूज क्या है जो की है Maybelline की super stay full coverage foundation और इसकी shade है golden तो मैंने बस 2 drop foundation की यहाँ पे apply किया है क्योंकि यह बहुत जादा full coverage है पहले मैंने foundation को brush की help से face में apply कर लिया है और फिर मैं उसको blend कर लूँगी beauty blender की help से यह foundation बहुत easily blend हो जाता है और बहुत एक matte finish देता है so यह foundation तो oily skin के लिए best है बट अगर आपका skin dry है फिर भी आप इस foundation को use करोगे तो कोई powder use मत करना वो बहुत जादा drying हो जाएगा so foundation को अच्छी तरीके से blend करने के बाद मैंने यहाँ पे concealer यूज किया है यह है Swiss beauty की same concealer मैंने बहुत थोड़ा ही concealer apply किया है मेरे under eyes में and breeze of the nose में पूरे base को set करने के लिए मैं यहाँ पे loose powder use करी हूँ Mars की यह जो loose powder है यह मैंने recently purchase किया है बट यह बहुत ही अच्छी loose powder है तो मैं यहाँ पे इसकी help से पूरे face को bake कर रही हूँ थोड़ी देर set करने के बाद हम लोग इसको dust off कर लेंगे और जो भी extra रह जाएगा brush में उसकी help से पूरे face को set कर लेंगे अच्छी तरीके से तो मैंने same जो brown shit था ना उसी को लिया है जिसको हम लोग use करेंगे मेरे under eyes में तिसे हमें अच्छी तरीके से smudge कर लेना है देन मैं यहाँ यहाँ पर यूज करेंगे काजल एले टिन की मैंने इस लूक में most of the eye product waterproof यूज नहीं किया है क्यों मुझे नहीं पता है मुझे अभी ओर रियलाइज हुआ blush के लिए मैंने यूज किया है S4 Color की Peach Mini Blush यह जो blush है Indian skin tone को बहुत अच्छे से suit करता है मैं थोड़ा जादा blush apply करती हूँ अगर आप लोग को बहुत जादा blush नहीं अच्छी लगती है आप लोग cream blush भी apply कर सकते हो highlighter के लिए मैं यूज करियू मेरी favorite HD duo highlighter from my glam तो मैंने इसको यूज किया है मेरे cheekbone के ऊपर थोड़ा सा breeze of the nose पे and same highlighter को ही मैं मेरे eyes के inner corner भी apply करूंगी और थोड़ा सा मेरे eyebrows के नीचे भी apply करूंगी last मैं lipstick के लिए use के लिए inside cosmetic के ये duo ये जो दोनों shade है ये मुझे बहुत अच्छी लेखती है so मैंने यहाँ पर outer line में apply किया है sugar plum shade and उसके बाद मैंने beach में apply किया है molten pink and quickly hair and jewelries को set केने के बाद this is my final look ये जो soft pink glam look है ये मुझे personally बहुत अच्छी लेखती है बहुत सारे different different outfit के साथ ये चला जाता है like pink, green, blue, black आप लोग कोई भी outfit के साथ इसको use कर सकते हो so I hope ये वीडियो आप लोग को अच्छी लेगी होगी ये makeup look आप लोग को अच्छी लेगी होगी तो अगर makeup look अच्छी लेगी है तो मुझे मिचे comment में बताना जरूर अगर ये वीडियो अच्छी लेगी है तो वीडियो को like, comment and share कर देना and don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button so see you guys in my next video till then bye bye